serial gum hai Kisi Ke pyar mein, जहां आश्रम में पाटिल भी आ जाता है। यहाँ उसे पता चलता है कि सवी का ईशान के साथ डिवोर्स होने वाला है, जिस पर वह बहुत खुश हो जाता है कि मेरी एंट्री सही समय पर हुई है। वह ईशान को जाकर लड्डू खिलाने वाला होता है, पर ईशान लड्डू को फेंक देता है, जहां पाटिल बोलता है पुराना जाएगा तभी तो नया आएगा, और ईशान को ताने मारता है, जिसकी वजह से ईशान को गुस्सा आ जाता है और पाटिल और ईशान की बहुत बुरी तरह से बहस हो जाती है। इसके बाद सवी आगे आ जाती है और ईशान को कहती है कि आपको क्या है चाहे जो हो, और रीवा भी ईशान को वहां से खींच कर ले जाती है, जहां रीवा घर जाकर ईशान को बोलती है कि तुम उसके मामलों में क्यों पड़ते हो, तो वह बोलता है कि पाटिल बहुत खराब आदमी है। तो वही रीवा बोलती है कि अब हमारी शादी होने वाली है, और यह कहकर ईशान को गले लगा लेती है। वहीं अगला सीन रात का दिखाया जाता है, जहां पाटिल बैठकर शराब पी रहा होता है और सवी के बारे में ही सोच रहा होता है। पाटिल सवी के प्यार में पागल हो चुका है। वही दिखाते हैं कि पाटिल ने सवी का एक पोस्टर भी बनवाया है, जिसके साथ वह पागलों की तरह डांस करता है और बोलता है कि वह सवी और अपने बीच अब किसी तीसरे को नहीं आने देगा। तो वहीं अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, जहां सवी डिवोर्स के लिए जा रही होती है और उसे शुक्ला दादा रास्ते में मिलते हैं, जो बोलते हैं कि तुम डिवोर्स के लिए जाओ। वही जब सवी जा रही होती है, वह पीछे मुड़कर देखती है तो शुक्ला दादा नीचे बेहोश पड़े होते हैं। वहीं पर पाटिल भी आया होता है, जहां वह देखता है कि अगर शुक्ला ठीक नहीं हुआ तो सवी डिवोर्स के लिए नहीं जाएगी, इसीलिए वह एक हवलदार को डॉक्टर बना कर ले आता है और बाद में सवी डाइवोर्स के लिए चली जाती है। सवी और ईशान डाइवोर्स के लिए आए होते हैं और वह कोर्ट रूम में वकील के सामने भी पागलों की तरह झगड़ने लगते हैं कि हम तलाक लेना चाहते हैं, जहां दोनों ही एक दूसरे को उल्टा सीधा बोल रहे होते हैं। तो वहीं वकील बोलता है कि आपका जल्द ही तलाक हो जाएगा। इसके बाद उन दोनों को बहुत बुरा लग रहा होता है और वहीं जब ईशान घर पर पहुंचता है तो आक्का साहिब बहुत खुश होती है कि तुम्हारा तलाक हो गया है। वह बोलती है कि हम सब मंदिर जाएंगे, रात को वहीं रुकेंगे और अगले दिन सुबह तुम्हारी और रीवा की वहीं पर ही सगाई कर देंगे। इसके बाद ईशान बोलता है उसे कॉलेज के पेपर भी चेक करने हैं, वह थोड़ी देर बाद आ जाएगा। इसके बाद अक्का साहिब और रीवा मंदिर के लिए निकल जाते हैं। तो वहीं घर पर सवी उदास बैठी होती है, जहां सवी ताई को बोलती है कि उसे मंदिर जाना है, जिसके बाद वह अपनी पढ़ाई में जुट जाएगी। तो वहीं ईशान को दिखाया जाता है जो मंदिर की ओर जा रहा होता है और रास्ते में उसकी गाड़ी खराब हो जाती है। देखते हैं कि सीरियल में अब क्या होता है। सीरियल की ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।